लो बच्चो आज हम लोग अपना lecture सेकंड स्टार्ट कर रहे हैं जो कीlawarbor ओफ एंथर से आज हम लोग देखते हैं इस में two lobes पाई जाते हैं और separate होते हैं connective tissues के द्वारा connective tissues जो मैंने बताया था कि मुस्ति connected tissue में vascular bundle present होते हैं जो की food material और water की supply करते हैं मुस्ति जो pollen grain develop होते हैं उनके लिए इनकी आवशिक्ता होती है इच एंथर लोग जो होता है या जो पाली होती है उसमें two ठीका होता है यहां यहां आते हैं यहां इस्पोर्स भरे होते हैं यह पूरा नाम दिया यहां पॉलें इसको हम लोग कहते हैं यह उपर लिखा हुआ है माइक्स को मदर सेल्स यह बीच में नुकलियस हो रहा है नेक्स पर आते हैं यहां पर जो आप देख रहे हैं एक कंडेंसेशन प्रॉसेश होता है और कंस्ट्रिक्शन के कारण यह बीच जो होती है वह रैप्चर कंड इसको हम लोग कहते हैं सुक्षिंबी जानुधानी स्ट्रिक्शर में हम लोग देखेंगे सम् हाइपोडर्मल सेल्स इन इच एंथर लोव विकम्स प्रॉमिनेंट यह जो बता है यह हाइपोडर्मल सेल्स सबसे टॉप रिजन पर पहली सेल्स होती है उसको हम लोग एपिड बता है और होने के पश्याज यह आर्टी स्पूरियल सेल्स में कनवर्ट हो जाती है इसको हम लोग कहते हैं प्रप्सू सैल्स प्रप्सू कुष का एं यह दो भागों में डिवाइड है फ़स्ट पर हम चलते हैं वाल लेयर आउटर जो आउटर लेयर होती है ठी पोर लेयर सेल्स में convert हो जाती है इसको हम MMC के नाम से जानते हैं Microspore weather cells है Nominix group में हम त्यार कर सकते हैं इसको अब हम आते हैं जो OTA से हम लोग देखते हैं structure of Microsparyngium का यह देखे एक complete एक उसने बताया एंथर का एक जो structure इसके अंदर जाते हैं हम लोग दाश्ट पर जलते हैं इसको मिनर वाल के रूप में कहते हैं एंडो थीशियम कहते हैं यह rounded part जो mid part पर cavity इसको इसको जने टीशू कहते हैं इसमें टीशू पर होते हैं यह पार्ट इसका tapitum कहलाता है और यह पार्ट आपके इसका middle layer पार्ट है अगर हम इसका काटके देखते हैं तो आउटर वाल्ड जो है mostly epidermis होती है epidermis के पशाज second layer पर आते हैं अब लोग एंडो थीशियम दिया गया है जहां मैंने बताये था आपको कि hypodermal cells के नाम से भी इसको जानते हैं थार्ड लेयर पर चलते हैं तो middle layer जो यहां दिया गया है फिर उसके बाद उसने next chamber जो दिया गया है उसलिए इस part में के परिंकाइमेटर tissue भी भरे होते हैं यहां मर्दू तक पाए जाते हैं यह part यहां परिंस में tap time के रूप में सूख किया जा रहा है next अब हम लोग आते हैं structure of mature enter mature enter क्या चीज़ है एक परिपक के पराकोस एंथर जो उसने बताया है कि मुशली क्या है यह two part में divide दिखता है यह यह पूरे एक pollen sec chamber आपका हो जाएगा इसको हम लोग ठीका के नाम से भी जानते हैं इसके अंदर आप देख रहे हैं कि यह pollen grain जो है यह pollen grain भरे हुए है जगए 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 पर यह इसको हम लोग कहते है इसको हम लोग कहते है इसको हम लोग कहते है तैपिटम के रूप में जानते है यह पार्ट आपका जो यहां सो किया जा रहा है यह वाला stone